तो दोस्तों, अगर आप LT TET की तैयारी कर रहे हैं और LT TET के महत्वपूर्ण नोट्स को खरीदना चाहते हैं तो आप दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप माध्यम से संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ये नोट्स उपलब्ध करवा दिए जाएंगे।
प्रश्न है, युगनद् प्रतीक भावना किस संप्रदाय से जुड़ी है? तो जो इसका सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन डी, वज्रयान से। अगला क्वेश्चन है, शोध के संदर्भ में दोहरे उद्धरण चिन्ह का अर्थ है? तो ये है ऑप्शन बी, दूसरे की सामग्री का यथावत संदर्भ देना। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब। अगला क्वेश्चन है, छायावाद और रहस्यवाद पर इनका आक्रमण नादरशाही ढंग का है क्योंकि इसी से ये अधिकार छीनना चाहते हैं। छायावाद या पलायनवाद यही इनका नारा है जिसके बूते ये साहित्य के एक युग विशेष को हड़प जाना चाहते हैं। उपयुक्त कथन किस लेखक का है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, नंद दुलारे वाजपेयी। अगला क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास किसने लिखा है? तो इसका सही जवाब है रामकुमार वर्मा ने। अगला क्वेश्चन है 55, निम्नलिखित में से कौन प्रज्ञवाद से संबंधित नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, नरेंद्र शर्मा। बाकी केसरी कुमार, नरेश कुमार, नलिन विलोचन शर्मा ये तीनों प्रज्ञवाद या नकेनवाद से संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन है, नाथपंथ सिद्धों की परंपरा से ही छंटकर निकला है, इसमें संदेह नहीं, यह स्थापना या कथन किसका है? तो ये कथन है ऑप्शन बी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का। अगला क्वेश्चन है सतावन, माटी की मूर्तियां के रचनाकार कौन है? तो यह है रामवृक्ष बेनीपुरी जी। अगला क्वेश्चन है, हिंदी कौमुदी किसकी रचना है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, अंबिका प्रसाद वाजपेयी। अगला क्वेश्चन है 59, मनुष्यों की मुक्ति की तरह कविता की भी मुक्ति होती है, ये कथन किसका है? तो ये कथन है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की। अगला क्वेश्चन है 60, इनमें से कौन सा कथन सही है? तो कथन ए है, किसी कृति का बहिरंग परीक्षण अथवा तथ्यान्वेषण ही अनुसंधान की सीमा नहीं है, आलोचनात्मक विश्लेषण भी अनुसंधान है। कथन ए है। कथन बी है, आलोचनात्मक प्रतिभा के बिना उत्कृष्ट अनुसंधान संभव नहीं है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी सही होगा, अर्थात ए और बी दोनों कथन सही हैं। अगला क्वेश्चन है 61, प्रजाहितैषी पत्र कहाँ से प्रकाशित होता था? तो ये होता था आगरा से, ऑप्शन बी। अगला है, साहित्य इतिहास के संदर्भ में ये कथन किसका है? तो कथन है, कला सदा ही अपना लक्ष्य प्राप्त करती रहती है, इसमें विकास नहीं होता और ना ही इसे अतिक्रांत किया जा सकता है और ना ही दोहराया ही जा सकता है। तो ये कथन है ऑप्शन ए, शोपेनहावर का।
अगला क्वेश्चन है सिक्सटी थ्री, कल्लू अहलैत किसका छद्म नाम था? तो ये था ऑप्शन डी महावीर प्रसाद द्विवेदी का। तो यहाँ पर मैं आपको महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के बारे में कुछ प्रमुख तथ्य बता देता हूँ। महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने सरस्वती पत्रिका का संपादन 1903 से लेकर 1920 तक किया था और इन्होंने हिंदी साहित्य के हिंदी साहित्य में हिंदी भाषा के परिमार्जन में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा की थी। अगला क्वेश्चन है, नागरी तेरी यह दशा कविता के रचनाकार कौन है? तो ये हैं ऑप्शन डी महावीर प्रसाद द्विवेदी। अगला क्वेश्चन है 1907 में रविंद्रनाथ ठाकुर ने विश्व साहित्य का उल्लेख करते हुए साहित्य के अध्ययन में किस दृष्टि की आवश्यकता पर जोर दिया था? तो ये दिया था ऑप्शन बी तुलनात्मक दृष्टि के लिए। अगला है, काव्य हेतुओं में परिगणित नहीं होता, तो यह है प्रज्ञा। बाकी अभ्यास, प्रतिभा और व्युत्पत्ति ये तीनों काव्य हेतुओं में परिगणित होते हैं। इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण है वे है प्रतिभा। अगला है, हिंदुस्तान पत्र के संपादक कौन थे? तो ये थे ऑप्शन डी राजा रामपाल सिंह। अगला क्वेश्चन है, दक्षिणी भारत हिंदी प्रचार सभा की स्थापना गांधी जी ने कहाँ की थी? तो ये की थी मद्रास में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस ऐतिहासिक परिघटना का संबंध उन्नीस सौ सतारह से है तथा जिसका गहरा असर दुनिया भर के साहित्य पर पड़ा? तो ये था अक्टूबर क्रांति, ऑप्शन सी। अगला है, सही विकल्प पर निशान लगाएं। तो पहला विकल्प है, साहित्य के इतिहास की कालक्रमानुसार विधि से रचना होती है। दूसरा ऑप्शन है या विकल्प है, साहित्य सार्वकालिक होता है। तो यहाँ पर कथन एक गलत होगा और कथन दो सही होगा। कथन दो जो सही है वो है साहित्य सार्वकालिक होता है। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के पहले संविध अठारह सौ सत्तावन के पहले स्वाधीनता संघर्ष में किस योद्धा पर सबसे अधिक भोजपुरी लोकगीत लिखे गए? तो ये लिखे गए थे कुंवर सिंह के ऊपर, ऑप्शन सी। अगला है, नीचे हिंदी के तीन तीन आलोचकों के चार विकल्प दिए जा रहे हैं, उनमें से जो विकल्प भक्ति काव्य के मार्क्सवादी आलोचकों का है उसका चयन करना है। तो ये है Ramvilas Sharma, Namvar Singh, manager Pandey, option A.
अगला क्वेश्चन है, मैं घर्षिता, अपमानिता, कलंकिनी, सौ सौ मानवियों की भांति सामान्य नारी हूँ। जगत के दुख प्रवाह में फेन बुदबुद के समान मैं भी नष्ट हो जाऊंगी और प्रवाह अपनी मस्तानी चाल से चलता जाएगा। माता से मैंने बहुत दुखवाद का भाव पाया है और पिता से भगवान अनुकंपा का। उपयुक्त पंक्तियाँ किस कृति से हैं? तो यह है बाणभट्ट की आत्मकथा से। और बाणभट्ट की आत्मकथा ये उपन्यास है और हजारी प्रसाद द्विवेदी जी द्वारा से रचा गया है। अगला क्वेश्चन है चौहत्तर, नीचे कुछ लेखकों और पुस्तकों के नाम दिए गए हैं, सही विकल्प का चयन करना है। तो यहाँ पर जो सही विकल्प होगा वो होगा ऑप्शन डी, रामधारी सिंह दिनकर, शुद्ध कविता की खोज, ये इनकी पुस्तक है। अगला प्रश्न है, संसार में जो बात जैसी देख पड़े कवि को उसे वैसे ही वर्णन करना चाहिए, ये कथन किस निबंधकार का है? तो ये है ऑप्शन ए, महावीर प्रसाद द्विवेदी का। अगला है, मन रे परसी हरि के चरण पद के रचनाकार का नाम क्या है? तो ये है मीराबाई। तो यहाँ पर मीराबाई जी के संबंध में कुछ तथ्य देखते हैं। तो मीराबाई जी का जन्म राजस्थान में हुआ था और इनकी मृत्यु द्वारिका में हुई थी। कई बार ये प्रश्न पूछा जाता है कि जो मीराबाई का कृष्ण भगवान के प्रति भक्ति था वो किस प्रकार की थी? तो मीराबाई की कृष्ण भगवान के प्रति जो भक्ति भावना थी वे थी माधुरी प्रकार की। अगला प्रश्न है, जयशंकर प्रसाद की कृति उर्वशी किस विधा की रचना है? तो यह है चंपू काव्य। जयशंकर प्रसाद जी के संबंध में कुछ तथ्य हैं। जयशंकर प्रसाद का जो प्रसिद्ध काव्य है वह है कामायनी और दूसरा है आंसू, और जो इनके प्रसिद्ध नाटक हैं वे हैं स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, ध्रुवसानी इत्यादि। अगला क्वेश्चन है अठहत्तर, हम पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी को पद्य रचना की एक प्रणाली के प्रवर्तक के रूप में पाते हैं, ये कथन किसका है? तो ये कथन है आचार्य राम रामचंद्र शुक्ल का। अगला क्वेश्चन है, सही विकल्प पर निशान लगाएं। पहला विकल्प है, शिलालेखों में उत्कीर्ण लेख या लघु रचना का पाठालोचन अथवा पुनर्निर्माण किया जा सकता है। दूसरा विकल्प है, शिलालेखों पर काल या मनुष्यों का संस्कारी कार्य उसके कुछ या अधिक भाग को खंडित कर देता है। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हैं वे हैं दोनों, अर्थात ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित रचनाकारों का जन्म वर्ष के अनुसार सही क्रम लगाना है। तो जो यहाँ पर सही क्रम होगा वो होगा ऑप्शन सी, अर्थात सबसे पहले श्रीधर पाठक, उसके पश्चात अयोध्या सिंह उपाध्याय, उसके पश्चात रामनरेश त्रिपाठी और सबसे अंत में मैथिली शरण गुप्त।
अगला है, मैं हिंदुस्तान की तूती हूँ, यह कथन किसका है? तो यह है अमीर खुसरो का। तो यहाँ पर अमीर खुसरो जी के संबंध में कुछ तथ्य हैं। तो इन्हें भारत की तूती कहा जाता है या हिंदुस्तान की तूती कहा जाता है। तो इन्होंने जो भारत में तबला का ईजाद किया था, इसके साथ ही इन्होंने भारत में खड़ी बोली का सबसे पहले प्रयोग किया था और ये मुहावरों और लोकोक्तियों का प्रयोग खड़ी बोली के माध्यम से करते थे। अगला क्वेश्चन है बयासी, शोध प्रारूप में शामिल नहीं है। तो यह है ऑप्शन डी, अर्थात शोध प्रबंध के प्रकाशन की संभावनाएं। डी बिल्कुल सही जवाब है। अगला है, शोध में परिकल्पना क्या है? शोध में परिकल्पना का अर्थात होता है शोध में सिद्धांत या निष्कर्ष तक पहुंचने का साधन। अगला है, दुखिनी बाला नामक रूपक के रचनाकार कौन है? तो ये हैं राधा कृष्ण दास, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, सही विकल्प पर निशान लगाएं। तो पहला विकल्प है, अभिलेखों, शिलालेखों, ताम्रपत्रों और सिक्कों पर उत्कीर्ण प्रलेखों की प्रामाणिकता स्वयं सिद्ध है। विकल्प बी है, कारीगरों के मार्गदर्शन के लिए वे प्रारंभ में भूर्ज पत्रों या ताड़पत्रों पर लेखकों द्वारा लिखे जाते थे। तो यहाँ पर दोनों विकल्प सही हैं, अर्थात ए और बी दोनों सही हैं। अगला प्रश्न है, शोध कार्य का उद्देश्य नहीं है। तो ये है आध्यात्मिक उन्नति, बाकी नई तथ्यों की खोज, पुरानी स्थापनाओं का परिमार्जन और प्रचलित स्थापनाओं का पुनर्विचार करना ये शोध के उद्देश्य हैं। ऑप्शन डी शोध का उद्देश्य नहीं है। अगला क्वेश्चन है, आदिकाल को सिद्ध सामंत काल किसने कहा? तो ये कहा था राहुल सांकृत्यायन जी ने। अगला क्वेश्चन है 1904 में प्रकाशित साहित्य शीर्षक रचना का संबंध किससे है? तो यह है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी से, ऑप्शन बी। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपके समक्ष एक प्रस्तुत प्रश्न प्रस्तुत करता हूँ, इसका जवाब आपने मुझे कमेंट में देना है। तो प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास का क्या नाम है और इसे कब प्रकाशित किया गया था? तो ये प्रश्न आपके लिए है। अगला क्वेश्चन है, राम भक्ति शाखा की कवि नहीं है। तो यहाँ पर जो नहीं होंगे वे हैं नंददास। नंददास कृष्ण भक्ति शाखा के कवि थे और ये अष्टछाप में शामिल थे। तो यहाँ पर जो राम भक्ति शाखा से संबंधित कवि हैं वे हैं प्राणचंद चौहान, नाभादास, हरिदेराम। अगला क्वेश्चन है, देसिल बयना सब जन मीठा तैं तैसन जपियो अभट्ठा, ये उदाहरण किस ग्रंथ से है? तो ये है कीर्तिलता से, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, हिंदी पत्रिका इंदु का प्रकाशन किस वर्ष प्रारंभ हुआ? तो ये हुआ था 1911 में। अगला है, कविता कौमुदी के रचनाकार कौन है? तो ये हैं रामनरेश त्रिपाठी, ऑप्शन डी।
अगला प्रश्न है, आलसियों का कोड़ा कहानी के लेखक कौन हैं? तो ये हैं राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। तो यहाँ पर राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद के संबंध में कुछ तथ्य हैं। इन्हें भारतेंदु हरिश्चंद्र का शिक्षा गुरु भी कहा जाता था और इन्होंने खड़ी बोली हिंदू, खड़ी बोली हिंदी के प्रसार में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की थी। अगला क्वेश्चन है, कौन सा युग्म सही नहीं है? तो यहाँ पर जो सही युग्म नहीं होगा वो होगा ऑप्शन डी, हरिराम व्यास। इनका संबंध चैतन्य संप्रदाय से नहीं है। जो यहाँ पर सही युग्म है वे हैं स्वामी अगरदास, इनका संबंध है रसिक संप्रदाय से। दूसरा है हित हरिवंश, इनका संबंध है राधा वल्लभ संप्रदाय से। अगला है अर्जुन देव, इनके द्वारा आदि ग्रंथ का संपादन किया गया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी शोध पद्धति साहित्य संबंधी शोध के लिए उपयुक्त नहीं है? तो यह है ऑप्शन सी, नैदानिक। अगला क्वेश्चन है, शोध में चाक्षुष पद्धति का सर्वप्रथम दोष कौन सा है जिसके कारण अध्ययन का परिणाम वास्तविकतापरक नहीं रह पाता? तो यह है ऑप्शन सी, आत्मपरकता। अगला है, तुम ही अन्नदाता भारत के सचमुच बैलराज महाराज, बिना तुम्हारे हो जाते हम दाना दाना को मोहताज, किस कवि की काव्य पंक्ति है? तो यह है ऑप्शन ए, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी की। अगला और अंतिम प्रश्न है, सरस्वती पत्रिका का प्रकाशक कौन थे? तो ये थे ऑप्शन ए, बाबू चिंतामणि घोष। तो यहाँ पर प्रश्न इस प्रकार से है कि सबसे पहले सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन किसने किया था? तो ये किया था बाबू चिंतामणि घोष जी द्वारा। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमारे सौ प्रश्न पूरे हो जाते हैं। तो यहाँ पर वीडियो का समापन कर लेते हैं। जल्दी आपसे मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता चल ही गया होगा कि अब आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही कम समय बच गया है, अर्थात जो आपकी LT TET की परीक्षा है इसके लिए बहुत ही कम समय बचा हुआ है। इसी समय को ध्यान में रखकर आपके समक्ष लाया हूँ पिछले दस वर्षों के हल प्रश्न पत्र। अगर आप किसी परीक्षा की तैयारी करते हो तो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के महत्व के बारे में पता ही होगा, क्योंकि अगर जब तक आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को नहीं देखते हो आपको एक आधार नहीं मिलता है कि आपको किस प्रकार की तैयारी करनी है। अब देखिए, अगर आप LT TET के सिलेबस को सर्च करोगे तो आपको पूरा सिलेबस नहीं मिलेगा। तो अगर जब सिलेबस आपको पता नहीं होगा तो आप तैयारी कैसे करेंगे?
इसकी तैयारी करने के लिए एक ही माध्यम होता है कि आप प्रश्न पत्रों को देखिए किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा रहे हैं और उसी की तैयारी करते रहिए। अगर आपको लेवल पता चल जाएगा आप तैयारी अच्छे से कर पाएंगे। तो आपकी सुविधा के लिए मैं आपके समक्ष इन प्रश्न पत्रों को लाया हूँ। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आपको इस नंबर पे संपर्क करना है 8219312129। यहाँ पर आप व्हाट्सएप करिए, आपकी कोई भी क्वेरी होगी आपको उसका उत्तर दे दिया जाएगा। ठीक है, चाहे LT TET की परीक्षा हो, LT commission की परीक्षा हो, पीजीटी हिंदी की परीक्षा हो, कोई भी परीक्षा हो, यहाँ पर ये आपके लिए महत्वपूर्ण होने ही वाले हैं। ये जितने प्रश्न पत्र हैं ये LT TET के हैं, LT commission के हैं, पीजीटी हिंदी के हैं। इन तीनों के कॉम्बिनेशन यहाँ पर आपके समक्ष लाया हूँ, इसलिए आपके लिए ये बेहद ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो मेरा आपसे आग्रह है आप एक बार इन्हें देखिए और अपनी तैयारी को सुदृढ़ कीजिए।